Good morning student, जैसी किसना, हमने पिछले क्लासिस तक नाउन की डैफिनेशन और चार काइंड नाउन के पढ़ लिये थे अब हम पांच वार नाउन पढ़ रहे हैं, material noun, material noun क्या होता है? a material noun, जो material noun होता है, names, name देता है, something we can see, जिसको हम देख सकते हैं, and touch, और जिसको हम छूँ सकते हैं a substance या एक material, something used for making things, वे substance या वे material जिसको हम use करता है for making things, चीजों को बनाने के लिए it can also be an article of food, यह जो होता है, article of food, food का article हो सकता है, और drink, पीने का सामगरी हो सकते है raw elements, कच्चे परदार्थ हो सकते हैं, और objects, और objects हो सकते हैं, existing in nature, जो nature में exist है, nature में रहते हैं वे सारे किस्क में आ गए, material noun के अंतरगत आ गए, तो material noun क्या हो गया, जिसको हम देख सकते हैं, छूँ सकते हैं, वे substance, वो material जिसको अपन किसी भी चीजों को बनाने के लिए use करते हैं, ठीक है, यह material article of food हो सकता है, drink यानि की पीने का हो सकता है, raw elements यानि कच्चे परदार्थ हो सकते हैं, और वे सारे object जो nature में existing है, example ले लिया मैंने gold, milk, silk, wheat, wool, sugar, mercury, water, iron, uranium, यह सारे किस के अंतरगत आ गए, material noun के अंतरगत आ गए, ओके, तो आज एक noun ने एक ही बच्चा था material noun जिसको मैंने पढ़ा दिया, thank you